देखो, जो सिट्रोइन कंपनी ने एक फाइव सीटर और सेवन सीटर एसयूवी कार को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम है c3 Aircross. लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हुआ होगा कि C3 नाम की कार पहले से ही इंडियन मार्केट में बिक रही है, तो ये c3 Aircross ये क्या चीज़ है? तो आपको बताना चाहूंगा, ये कार कंपीट करने वाली है Creta, Seltos, Taigun, Kushaq, Astor के साथ, और जो पहले से ही C3 Indian market में बिक रही है वो एक एंट्री लेवल हैचबैक कार है। उसका मुकाबला टाटा पंच के साथ होता है, इग्निस के साथ होता है। उस सेगमेंट के अंदर C3 Indian market में बिक रही है। लेकिन जिस एसयूवी कार को आज इंडिया में लॉन्च किया गया है वो एक मिड साइज एसयूवी कार होने वाली है और इस कार को Creta Seltos के सेगमेंट के अंदर उतारा गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सिट्रोइन कंपनी ने इसके अंदर फाइव सीटर और सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन को ऑप्शन दिया है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, इसके सेवन सीटर मॉडल को आप फाइव सीटर भी बना सकते हैं थर्ड रो के सीट को रिमूव कर कर। तो ये एक बढ़िया फीचर आपको इस कार के साथ देखने को मिल जाएगा। इस कार का प्रोडक्शन यानी मैन्युफैक्चरिंग 90% इंडिया में की जाएगी और 10% चीजें बाहर से मंगाई जाएगी। तो यहाँ पर इस कार का 90% प्रोडक्शन इंडिया में ही होने वाला है। सिट्रोइन कंपनी ने इस कार को सीएमपी मॉडुलर प्लेटफॉर्म के ऊपर बिल्डअप किया गया है और सेम प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको सिट्रोइन की बहुत सारी कार्स देखने को मिल जाएंगी। इस कार को 1.2 litre 4 cylinder turbo petrol engine के साथ उतारा है, जहां पर आपको 110 bhp की पावर आउटपुट और 190 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा। इसके अंदर आपको 200 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगा और इसके 5 सीटर मॉडल के साथ आपको 444 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा। इसके 7 सीटर मॉडल के साथ आपको 511 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा जब आप इसके थर्ड रो की सीट को अनफोल्ड करोगे या फिर निकाल लोगे। अगर मैं इस कार के इंटीरियर की बात करूँ तो इस कार का इंटीरियर आपको कंप्लीटली डिफरेंट देखने को मिल जाएगा एज कंपेयर टू सिट्रॉन की C3 जो कि एक हैचबैक कार है। इसका इंटीरियर कंप्लीटली नया रखा गया है और इसके अंदर आपको काफी प्रीमियम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। अच्छा खासा कंफर्ट आपको मिलने वाला है इस कार के अंदर। नए सीट का यूज किया गया है, डैशबोर्ड का डिजाइन भी कंप्लीटली नया रखा गया है। आपको 10.2 इंच का बड़ा सा टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम भी मिल जाएगा। मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील का ऑप्शन दिया हुआ है, फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको मिलेगा और ये कार 5 सीटर और 7 सीटर कॉन्फ़िगरेशन के साथ आने वाली है। अगर मैं इस कार के एक्सटीरियर लुक की बात करूँ तो इसका लुक आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है। मुझे पर्सनली इस कार का रियर का फीचर और साइड का प्रोफाइल काफी ज्यादा इंप्रेसिव लगा। हालांकि इसका फ्रंट का फीचर आपको टिपिकल सिट्रॉन की कारों जैसा ही देखने को मिल जाएगा। वाई शेप के साथ एलईडी डीआरएल का सेटअप दिया हुआ है। इसके फ्रंट के ग्रिल्स आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। सिग्नेचर ग्रिल का सेटअप आपको मिलेगा विद लोगो। तो ये चीजें आपको सिमिलर देखने को मिल जाएगी। तो ये चीजें आपको सिमिलर देखने को मिल जाएगी, यानी सेम चीजें आपको सिट्रॉन की बाकी कार्स के अंदर भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर एक डिसएडवांटेज आपको बताना चाहूंगा, इस कार के अंदर सिट्रॉन कंपनी ने हेलोजन हेडलैम्प का सेटअप दिया है। वहां पर एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प का सेटअप देना चाहिए था, लेकिन ये चीज ऑफर करी है। शायद टॉप मॉडल के अंदर सिट्रॉन कंपनी एलईडी का ऑप्शन दे सकती है। इसके अंदर आपको फॉग लाइट का सेटअप मिलेगा। फ्रंट के बम्पर्स आपको थोड़े से स्पोर्टियर मिलेंगे और इसके जो अलॉय की डिजाइन है वो आपको टिपिकल सिट्रॉन के कार्स का जैसा ही देखने को मिल जाएगा, यानी इसके अंदर आपको कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलेंगे। और इसका साइड का प्रोफाइल आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। अगर मैं इसके रियर के फीचर की बात करूँ तो इसके रियर में जो सबसे अट्रैक्टिव चीज़ है वो है इसके एलईडी टेल लाइट। इसका रियर का फीचर भी दिखने में काफ़ी बेहतरीन है और इसका सेवन सीटर मॉडल दिखने में थोड़ा सा बड़ा लगता है as compare to five seater वाला मॉडल। लॉन्चिंग की अगर मैं बात करूँ तो सिट्रोइन कंपनी इस कार को जुलाई या फिर अगस्त के आसपास इंडिया में लॉन्च करेगी ऑफिशियली, यानी आज इसको रिवील किया जा चुका है। अब इसकी सिर्फ प्राइसिंग आनी बाकी है और उस प्राइसिंग को जुलाई या फिर अगस्त के आसपास रिवील किया जा सकता है। इस कार की एक्सपेक्टेड कीमत 10 लाख रुपए बताई जा रही है, क्योंकि ये कार Creta Seltos के सेगमेंट के अंदर एंट्री करने वाली है, लेकिन इसके सेवन सीटर मॉडल की कीमत आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगी। आपको क्या लगता है ये car Creta Seltos, Taigun Kushaq, Astor, Grand Vitara और टोयोटा के हाईराइडर को टक्कर दे पाएगी कि नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। मेरे हिसाब से ये थोड़ा सा मुश्किल होगा इस कार के लिए, क्योंकि आज के डेट में Creta ने दबदबा बना के रखा है, सेल्टोस भी अच्छी खासी बिक रही है और आने वाले कुछ समय में दोनों ही कारों का फेसलिफ्ट मॉडल भी लॉन्च हो जाएगा। तो यहाँ पर कंपटीशन तो टफ होने वाला है। आने वाले समय में हमें सब कुछ चीज़ें पता चल जाएंगी। जैसे ही इस कार के प्राइसेस रिवील हो जाते हैं मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूंगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखना है।